हेलो दोस्तो दा अल्टिमेट स्पोर्ट्स के आईपिल स्टाटिस्टिक्स में आपका स्वागत है तो दोस्तो आज मैं आपको बताऊँगा कि जब से आईपिल स्टार्ट हुआ है यानि 2008 से लेके अभी तक अगर हम सारी KKR की टीमों को मिला ले तो कौन सी होगी बेस्ट 11 KKR टीम मेरे हिसाब से आपके हिसाब से टीम अलग हो सकती है आप वो कमेंट बॉक्स में लिखे और दोस्तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करे दोस्तो सबसे पहले मैंने रखा है ओपनिंग के लिए गौतम गंभीर और क्रिस लिन को दोस्तो गौतम गंभीर अब तक के KKR के सबसे हाइस्ट कोरर रहे है और KKR के सबसे भरोसे मन बल्ले बाज भी रहे है और opening में गौतम गंबीर जब भी उत्रे है गौतम गंबीर ने एक भरोसा दिलाया है कि हाँ मैं खेलूँगा और दोस्तो क्रिसलिन आप सोच रहे होंगे मैं मेकलम को भी रख सकता था गेल को भी रख सकता था पर दोस्तो क्रिसलिन का average इन सबसे सबसे जादा है और क्रिसलिन ने मेकलम और गेल से जादरन बनाए है केके आर के लिए और दोस्तो क्रिसलिन एक ताबर तोड बल्ले बाज है इस समय क्रिसलिन का फॉर्म भी बहुत अच्छा है सारी leagues में Chris Lynn बहुत अच्छा खेलते होए आ रहे है और KKR के लिए भी Chris Lynn ने बहुत अच्छा किया है और Gotham गंभीर और Chris Lynn का combination भी बहुत अच्छा है राइट लिफ्ट का combination है और दोनों में coordination भी बहुत बढ़िया है दोस्तो first down में रखना चाहोंगा Jack Kellis को दोस्तो किसी भी टीम में first down का जो बल्ले بास होता है वो हमेशा भरोसे मन बल्ले बास होना चाहिए वो technically strong बल्ले बास होना चाहिए तो दोस्तो KKR की team में मुझे लगता Jack Kellis से बड़िया बल्ले बास ऐसा कोई होगा Jack Callis KKR की दिवार थे और दोस्तो first round के लिए first choice होने चाहिए मनीश पांडे भी हो सकते है पर दोस्तो Jack Callis का experience बहुती बढ़िया है बहुती शांदार है और Jack Callis का performance भी ये कहता है Jack Callis के बाद उतारना चाहूंगा मैं Robin Utpa को Robin Utpa KKR के सबसे experience खिलाडी है KKR के लिए सबसे ज़ादा matches खेले है और दोस्तो KKR के लिए consistent performer रहे है Robin Utpa हाला कि पिछले दो साल से Robin Utpa का performance अच्छा नहीं रहा है पर इससे पहले तक Robin Utpa हर एक season में शांदार batting किया है और Robin Utpa aggressive भी है तो Jack Callis के साथ जोड़ी बहुत अच्छी जमेगी Jack Callis जाड technical batsman है जा single doubles पे depend रहते है वही Robin Utpa मारधाड़ वाले बल्ले बाज है छक्के चौके पे depend रहते है उसके बाद दोस्तों आएंगे दिनेश कार्थिक हाला कि दिनेश कार्थिक 2018 से ही KKR की टीम से जुड़े है पर दोस्तों उन्होंने बहुत अच्छा performance किया है दिनेश कार्थिक एक जिम्मेदार बल्ले बाज है तो दिनेश कार्थिक को इसलिए रखा गया है क्योंकि पहले दो तीन विकेट अगर जल्दी गिर गए तो बाद में दिनेश कार्थिक इनिंग्स को समाल सकते है इनिंग्स को एक अच्छे पेस में ले जा सकते है और एंड में जाके तावर तोड बल्ले बाजी भी कर सकते है तो दिनेश कार्थिक का बेस्ट पोजिशन होगा ये रॉबिन उत्तपा के बाद ताकि अगर विकेट जल्दी गिर गए तो दिनेश कार्थिक समाल भी सकते है अराम अराम से खेल भी सकते है और दोस्तो एंड में हिटिंग भी कर सकते है फोर्थ डाउन मैं उतारना चाहूंगा हमारे तावर तोड़ बल्ले बाज बहु बली आंद्रे रसल को दोस्तो मैं यह वैसे तो चाहता हूँ कि आंद्रे रसल पहले आए और सब को दिवाली देखने को मौका मिले पर दोस्तो आंद्रे रसल की जगा यहाँ पे एंड में बनती है क्यूंकि दोस्तो एंड में आंद्रे रसल अच्छी हिटिंग करते है आंद्रे रसल पहली बॉल से ही मारना स्टार्ट करते है आंद्रे रसल को आखे जमाने की जरुवत नहीं पढ़ती है बॉल पे आंद्रे रसल आते है और हिटिंग करना स्टार्ट कर देते है दोस्तो किसी किसी मैच में जरूरत पढ़ सकती है जब KKR फर्स बैटिंग कर रही हो दोनों ओपनर्स ने ठीक ठाक प्रदर्शन कर दिया हो उसके बाद आंद्रे रसल आएंगे और आंद्रे रसल ताबर तोड बल्ले बाजी करके स्कोर को 200 के पार लेके जाएंगे दोस्तो आंद्रे रसल एक आल राउंडर तो है ही साथ में मैं 5 दाउन उतारना चाहूंगा सुनील नरायन को सुनील नरायन भी आजकल एक आल राउंडर की भूमी का ही निबाते है बहुत बड़िया बैटिंग कर रहे है सुनील नरायन और KKR के लिए तो उन्होंने ओपनिंग की है ओपनिंग में तावर तोड बल्ले बाजी की है पर दोस्तो जहां पे गौतम गंभीर और क्रिसलिन है तो मैं इन दोनों को ही ओपनिंग कराना चाहूंगा और सुनील नरायन को फिफ दाउन उतारना चाहूंगा और वहाँ पे भी वो अच्छी बैटिंग कर लेंगे एंड में वो पावर हिटिंग कर सकते है दोस्तो इसके बाद साथ होती है KKR की टेल अब आते हैं प्यूश चावला मैंने दो स्पिनर रखे है सुनील नरायन और प्यूश चावला क्योंकि दोस्तो अगर इडन गार्डन्स में KKR के जाहतर मैच होते है और इडन गार्डन्स स्पिनर्स को बहुत मदद करती है इसलिए दो स्पिनर रखना जरूरी है हालकि सुनील नरायन बैटिंग भी कर सकते है तो सुनील नरायन एक एसेट है हमारे लिए और प्यूश चावला भी बैटिंग कर सकते है पर हम उनको ऐस आल राउंडर काउंट नहीं कर रहे है प्यूश चावला जरूरत के मौके पे अच्छी बाइटिंग कर सकते है उन्होंने IPL फाइनल में भी करके दिखाया जब उन्होंने आखरी वर्ल पे चोका मारा था और दोस्तो कई मौकों पर KKR को उन्होंने एंड में मैच भी जिताया है पर दोस्तो हम उनको as a baller, as a spinner ही काउंट करेंगे KKR के लिए अभी तक सुनील नरायन और प्यूश चावला की जोडी ने बहुती शांदार परफॉर्म किया है और दोस्तो ये best spinning जोडी है KKR के लिए दोस्तो IPL के किसी भी टीम में हम सिरफ 4 foreign player रख सकते हैं और वो मैंने रख लिए है Jack Callis, Chris Lynn, Andre Russell और सुनील नरायन मुझे ने लगता इस से बहतरीन कोई foreign players KKR के लिए होंगे तो दोस्तो मैंने 3 fast baller रखे हैं इसके बाद और 3ों के 3ों Indian fast baller है सबसे पहले fast baller है इशांद शर्मा इशांद शर्मा इंडिया के लिए खेल चुके है बहुत matches खेल चुके है KKR के लिए जब वो खेलते थे तो KKR के लिए बहुत अच्छा performance किया है उन्होंने और दोस्तो इंडिया के लिए भी बहुत बढ़या performance किया है और इशांद शर्मा अभी बहुती experience gain बाज है इंडिया के one of the experience gain बाज है इस समय इशांद शर्मा जो खेल रहे है तो दोस्तो इशांद शर्मा अगर आपके squad में है तो उनको team में रखना तो बनता ही है दसवे खिलाडी होंगे KKR के जैदेव उनतकद जैदेव उनतकद को इसलिए रखा गया है क्योंकि अगर आपने रंजी सीजन देखा है इस साल का तो दोस्तो रंजी ट्रोफी में सबसे जादा विकेट लेने वाले है जैदेव उनतकद सौराष्टरा इस साल रंजी ट्रोफी जीती है और उसका में रीजन है सौराष्टरा का रंजी ट्रोफी जीतने का जैदेव उनतकद और दोस्तो KKR की टीम में मैं आकरी फास बॉलर आकरी गेन बाज रखना चाहूंगा शिवम मावी शिवम मावी इंडिया के उभरते हुए गेन बाज है फास बॉलर है बिलकुल तेज तर्रार 145 की स्पीट से बॉलिंग कराते है और यंग है उनको गुरूम करने की बहुत जरूरत है इसलिए इशान चर्मा और जैदेव उनतकद जैसे एक्सपीरियन्स गेन बाज के साथ वो गेन बाजी करेंगे उनका एक्सपीरियन्स बढ़ेगा और वो और ज़्यादा खतरनाक होते जाएंगे इसके साथ साथ नगर कोटी भी है तो शिवम मावी और नगर कोटी को हम मतलब खिलाते रहेंगे औल्टरनेट वेज में तो दोस्तों आपको ये KKR की टीम कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और दोस्तों अपनी भी प्लेइंग 11 कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे ऐसे और वीडियोज देखने के लिए हर टीम की बेस्ट 11 जानने के लिए सबस्क्राइब करें हमारे चैनल को लाइक कर इस वीडियो को शेयर कर इस वीडियो को और कमेंट कर इस वीडियो पे जाए हैं दोस्तो